अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कैट्स के अंदर ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन होती है कि हमारी cat जो होती है उन्हें बुखार हो जाता है और हम लोगों को पता नहीं चलता। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हम किस तरह से देख सकते हैं, किस तरह से डायग्नोज़ कर सकते हैं कि हमारी cat जो है उसको बुखार है और cat कौन से साइन और सिम्टम शो करती है और किस तरह से हमें केयर करनी चाहिए और कौन सी medicines देनी चाहिए। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई भी पॉइंट जो है वो मिस ना हो। तो चलें चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले हम बात करते हैं कि cat कौन से साइन और सिम्टम शो करती है जब उसे बुखार होता है। cat का नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर जो होता है वो 38.1 से लेकर 39.1 तक होता है अगर हम सेल्सियस में बात करें तो। और अगर हम फ़ॉरेनहाइट में बात करें तो cat का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो 100 से लेके 102.5 तक हो सकता है। तो अगर आप अपनी cat का जो टेम्परेचर है वो चेक करते हैं तो अगर इससे ज़्यादा होता है तो इसका मतलब ये है कि आपकी cat को बुखार है। और इसमें cat जो है बहुत ज़्यादा डल नज़र आती है, बहुत ज़्यादा डिप्रेस होती है, एक साइड पे जाकर बैठी रहती है, खाना पीना जो है वो कम कर देती है और अगर बुखार बहुत तेज़ होता है तो खाना पीना बिल्कुल छोड़ देती है। और इसके साथ ही अगर घर में और पेट हैं तो उनसे दूर रहती है, अलग-अलग रहती है और ग्रूमिंग जो होती है अपनी वो कम करती है। तो अगर आपको लगता है कि आपकी cat जो है इस तरह के साइन और सिम्टम शो कर रही है तो आपने वेट से ज़रूर कंसल्ट करना है। अगर आपके एरिया में वेट नहीं है तो आप खुद भी इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं, जो कि मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। और इसके साथ ही अगर आपकी cat को fever है तो वो उल्टी भी कर सकती है, वॉमिट कर सकती है, डायरिया भी कर सकती है। इसके साथ ही आपकी cat जो है उसे खांसी हो सकती है, उसके अलावा उसको स्नीजिंग हो सकती है। और cat का बुखार किस तरह से चेक करना है इसकी वीडियो है मेरे चैनल पे, जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग देख सकते हैं। और इसके साथ ही आपने क्या करना है, आपने अपनी cat को पकड़ना है और फिंगर्स से आपने उसकी पूरी बॉडी पे हाथ लगा के देखना है कि उसको कहीं पे कोई ज़ख़म तो नहीं है, कोई इंजरी तो नहीं है, या उसकी कोई बोन जो है वो फ्रैक्चर तो नहीं हो गई, या उसकी बॉडी का कोई लिम्फ नोड जो है, लिम्फ नोड आप लोग जानते ही हैं cat की लेग्स के इनर साइड पे और नेक पे होते हैं, तो आप लोग जो हैं वो देखेंगे कि उसका कोई लिम्फ नोड जो है वो स्वोलन तो नहीं है। तो अगर आपको कोई भी एबनॉर्मेलिटी नज़र आती है अपनी cat की बॉडी पे तो आपने सबसे पहले वेट से कंसल्ट करना है, क्योंकि ये भी रीज़न हो सकती हैं cat को fever की। और इसके साथ ही आपने अपनी cat को बहुत ज़्यादा पानी देना है, उसको रिहाइड्रेट रखना है, क्योंकि समटाइम क्या होता है cat को बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन हो सकती है तो उससे भी cat को बुखार हो जाता है, या फिर जब cat को बुखार होता है तो उससे उसको बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन हो जाती है, पानी की कमी हो जाती है, तो जिसकी वजह से हमारी cat की बॉडी के फंक्शंस जो होते हैं वो सही से काम नहीं करते। तो अगर आपकी cat जो है वो खाना पीना नहीं कर रही, मतलब पानी नहीं पी रही, तो आपने क्या करना है, आपने सिरिंज की मदद से उसको पानी देना है। लेकिन आपने जब पानी देना है उसके अंदर आपने थोड़ा सा ओ आर एस जो है वो मिक्स ज़रूर कर लेना है।
इसमें आपने किस तरह से उसको देना है पानी, आपने जो है सिरिंज के अंदर फाइव एम एल पानी ले लेना है, उसको आपने उसकी साइड पे रखना है, उसकी जाके जो है वो साइड पे रखना है, उसकी टिप को, और आपने हल्का हल्का प्रेस करना है। और इसके साथ ही आप अपनी cat को खाने में जो है चिकन सूप बना के दे सकते हैं। अगर वो खाना नहीं खा रही तो वो आप सिरिंज के ज़रिए दे सकते हैं। इसमें आप ब्रॉथ जो होता है जिसमें आपने चिकन को निकाल लेना है और अच्छे से बॉयल कर लेना है पहले, फिर उससे चिकन निकाल लेना है। इसकी ब्रॉथ की वीडियो मेरे चैनल पे है, आप वो भी देख सकते हैं। और इसके साथ ही kitten जो होते हैं उनके लिए और जो बीमार कैट्स होती हैं उनके लिए स्पेसिफिक फॉर्मुलेटेड जो है मिल्क आते हैं, मिल्क रिप्लेसर आते हैं, आप वो भी अपनी cat को दे सकते हैं। इससे भी cat बेहतर फील करती हैं। और इसमें डिफरेंट मिल्क रिप्लेसर आते हैं जिसमें के एम आर का रिप्लेसर है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा है और ये आप किसी भी पेट स्टोर से ख़रीद सकते हैं या फिर ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। और जब आपकी cat को बुखार होता है तो उसकी एनर्जी जो होती है बहुत कम हो जाती है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर फील करती है, तो आपने उसके खाने का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है। अगर वो खुद खाना नहीं खा रही तो आपको सिरिंज से खिलाना पड़ता है, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है। लेकिन आप उसको अगर उसकी पसंद की चीज़ें देते हैं, जैसे कि जेली फूड जो होती हैं cat बहुत शौक़ से खाती हैं, उसके अंदर ऐसे फ्लेवर्स ऐड किए होते हैं जो कि कैट्स को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं, तो आप उनको जेली फूड्स दे सकते हैं। इसमें बहुत सी फूड आती हैं और इसके साथ आप एग बॉयल करके दे सकते हैं, चिकन सूप बना के दे सकते हैं। और आपने अपनी cat को भूख लगने के लिए और उसकी एनर्जी लेवल को मेंटेन रखने के लिए उसको जो है मल्टी विटामिन देने होते हैं, जिसमें आप बी कम्प्लेक्स दे सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छा है। इससे आपकी cat को भूख भी लगती है, उसकी एनर्जी भी मेंटेन रहती है। और इसके साथ ही आप जो है न्यूट्री प्लस जेल आती है, pets के लिए बहुत अच्छी है। ये आपने किस तरह से देनी है, आपने पाँच एम एल जो है वो डेली अपनी cat को एक टाइम देनी होती है पाँच दिन तक। और इसके साथ ही जो है कफोर्टा का इंजेक्शन आता है, ये भी काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपके पास कोई छोटा kitten है तो आपने उसको जो है ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल लगाना है। और आपके पास अगर जो है cat है बड़ी जो कि दो के जी से लेके पाँच के जी तक उसका बॉडी वेट है तो आपने उसको वन एम एल लगाना है। और अगर आपके पास कोई अडल्ट cat है, बूढ़ी cat है और उसका बॉडी वेट जो है वो सात से आठ किलो है तो आपने उसको टू एम एल से लेके two point five M L तक लगाना है। और आप अपनी cat को जो है डॉलर सिरप दे सकते हैं जो कि आपको ह्यूमन फार्मेसी से मिल जाता है। इससे भी cat का बुखार जो है वो ठीक हो जाता है। और नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू में हम डिस्कस करेंगे कौन से ऐसे इंजेक्शन हैं और कौन सी ऐसी एंटीबायोटिक्स हैं जो कि हम अपनी cat को दे सकते हैं घर पे और उसका बुखार जो है वो ख़त्म हो जाता है उससे। तो हमने ये वीडियो इसलिए ज़्यादा लंबी नहीं की क्योंकि लोग पूरी वीडियो नहीं देखते और कमेंट करने लग जाते हैं, इसलिए मैंने सोचा कि हम पार्ट टू में डिस्कस करेंगे कि कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जो कि हम बुखार में अपनी cat को दे सकते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।